Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Rashmi Sachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
सबसे पहले एक बड़ा बर्तन लेंगे, इसमें हम डालेंगे मैदा। मैदा को अच्छे से छान लीजिएगा। यहाँ पर मैंने लिया हुआ है टोटल 80 ग्राम मैदा, यानी कि आधा कटोरी के लगभग मैदा लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, और इसके बाद हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा सोडा, यानी कि बेकिंग सोडा। इससे जो हमारे पापड़ हैं वो बहुत ही बढ़िया बनते हैं, बहुत सॉफ्ट बनते हैं। इसकी जगह आप पापड़ खार भी डाल सकते हैं, दो तीन चुटकी। अब देखिए जितना हमने मैदा लिया था उसी कप से हम पानी ले रहे हैं और एक चम्मच की सहायता से या फिर विस्कर की सहायता से हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए बढ़िया सा घोल बनाकर तैयार करेंगे। पूरा पानी मैंने डाल दिया है। देखिए जितना मैदा लिया था उतना पानी मैंने डाल दिया है। इसे अच्छी तरह से एक मिनट के लिए फेंट लीजिए। और अभी ये थोड़ा सा गाढ़ा है तो आपको दिख भी रहा होगा, मैं फेंट रही हूँ तो मैदा दिख रहा है। तो इसमें अभी मैं दो तीन चम्मच पानी और डालूँगी। देखिए मैदा वैसे भी बहुत पतला होता है, अगर आप ज़्यादा पतला कर देंगे तो दिक्कत कुछ नहीं है, बस पापड़ बहुत ज़्यादा पतले बनेंगे तो हो सकता है आप इन्हें बाद में निकाल ना पाएँ या फिर इन्हें निकालते समय ये टूट जाएँ। और बहुत ज़्यादा पापड़ अगर पतले हो जाते हैं तो तलने के समय वो जलने लगते हैं जल्दी से। और देखिए मैं अभी आपको चम्मच से दिखाऊंगी इसकी कंसिस्टेंसी। तो जितना मैदा लिया था उतना पानी, उससे मैंने तीन चार चम्मच पानी बस ज़्यादा लिया है। तब तक यहाँ पर हम दस मिनट के लिए मैदा को छोड़ रहे हैं रेस्ट करने के लिए। गैस ऑन कर लिया है, कढ़ाई ले ली है, इसमें मैंने दो तीन ग्लास पानी ले लिया है। स्टीमर तैयार कर रही हूँ और ढक देते हैं इसे भाप बनने के लिए। दूसरी साइड देखिए मैंने ये कुछ इस तरह से डब्बों के ढक्कन लेके रखे हैं, इन्हें हम थोड़ा सा तेल लगाकर चिकना कर लेंगे। इसी में हम बनाएंगे पापड़। डब्बे के ढक्कन में एकदम गोल पापड़ बनेंगे और बिल्कुल पतले बनेंगे और जल्दी बनेंगे। अब हम देखते हैं दस मिनट हो चुका है मैदा को रखे हुए, या फिर आप पाँच मिनट के लिए भी रख सकते हैं। तो हम इसमें मिला देंगे चिली फ्लेक्स, यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च। साबुत लाल मिर्च को मोटा-मोटा कूट लीजिए और आपके चिली फ्लेक्स तैयार हो जाएंगे। तो अभी ये देखिए मैदा का जो बैटर है हमारा वो एकदम रेडी है। तो बाद में आधा चम्मच और डाल दिया है, क्योंकि हमने इसे पाँच छः मिनट के लिए रख दिया था ना जो रेस्ट करने के लिए, तो उसमें मैदा थोड़ा सा फूल गया है। और अब आप देखिए कुछ इस तरह का गाढ़ा हो गया है। तो अब हम चम्मच से एक छोटा छोटा चम्मच इसमें हम डालेंगे, बहुत ज़्यादा मत डालिएगा नहीं तो बहुत मोटे पापड़ बनेंगे।
देख रहे हैं ना, खाली चम्मच ही लिया है और इसे चारों तरफ फैला लीजिए। अगर ज़्यादा गिर जाए तो आप इसे ढक्कन को झुका करके इसका जितना एक्स्ट्रा वाला मैदा है उसे आप निकाल भी सकते हैं। चिली फ्लेक्स डले होने की वजह से ये खाने में बढ़िया तीखा चटपटा तो लगेगा ही, साथ ही साथ दिखने में बड़ा ही अट्रैक्टिव लगेगा आपका पापड़। देखिए तीनों ढक्कन मैंने भरकर तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पानी अच्छी तरह से उबलने लगा है तो इसके ऊपर हम कोई जाली रख देंगे। तो मैंने यहाँ पर एक छलनी रख दी है। ध्यान दीजिएगा कि जो भी जाली या छलनी रखें वो एकदम बराबर होनी चाहिए। ये छलनी बीच में थोड़ी गहरी है तो मैंने थोड़ा सा इसमें एल्यूमिनियम फॉइल रख दिया है जिससे कि एकदम बराबर लेवल आ जाए। अब इन ढक्कनों को हम बराबर एकदम सेट कर देंगे। तो अगर आपके पास बड़ी जाली है तो आप उसमें एक बार में पाँच छः ढक्कन भी रख सकते हैं। इसकी जगह आप छोटे स्टील के ढक्कन भी ले सकते हैं। एक मिनट तक पकाइए और एक यहाँ प्लास्टिक की शीट ली है, इसी में हम फैलाएंगे। देखिए पापड़ जब इस तरह से फूल कर ऊपर आ जाए तब आप समझिएगा कि जो आपका पापड़ है वो अब पक चुका है अच्छी तरह से। इन्हें निकाल लीजिए और वापस से ढक्कन को बंद कर दीजिए। गैस को धीमा ही रखना है पकाते टाइम। एक बार अच्छे से भाप बन जाएगी, पानी उबलने लगेगा तो गैस को पूरा टाइम धीमा ही रखना है। अब देखिए टूथपिक की मदद से वैसे अपने आप भी ये किनारे छोड़ देंगे अगर अच्छी तरह से पके होंगे तो। देखिए कितनी बढ़िया तरीके से पककर तैयार हुए हैं। देखिए सबने किनारे छोड़ दिए हैं, आपको दिख रहा होगा, नहीं तो ऐसे आप टूथपिक लगाइए या फिर कोई चाकू लगाएंगे किनारे से तो पापड़ निकल आएंगे। और इन्हें मैं प्लास्टिक की शीट में फैला दूंगी। देख पा रहे हैं ना, इन्हें बनाना इतना आसान है कि आपको बनाने में बहुत मज़ा आएगा। आप बहुत सारे पापड़ बना सकते हैं और इन्हें 40 सेकंड से एक मिनट तक ही भाप में पकाना होता है, उससे ज़्यादा नहीं। दोबारा हम फिर से एकदम हल्का ग्रीस करेंगे और मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ, कहीं आपको ये ना लगे कि ये बनाने में आपको कठिन ना लगे, इसलिए पूरी तरह से वीडियो को देखिए, सभी ट्रिक्स को ध्यान दीजिए कैसे मैंने बनाया है, एकदम परफेक्ट आपके पापड़ बनकर तैयार होंगे। देखिए अगर आप बहुत ज़्यादा पतले बनाने चाहते हैं तो इस बैटर को हल्का और पतला कर सकते हैं, दो चार चम्मच पानी डाल करके इन्हें भी हम रख देंगे। तो अगर ध्यान दीजिए, अगर आपके पकाने के टाइम पे पापड़ कच्चे रह गए, भाप में भी कच्चे रह गए, तो फिर जब आप सुखाएंगे तो ये पापड़ फट भी सकते हैं, चटक जाएंगे, या फिर जब आप तलेंगे तो इनका साइज़ बड़ा नहीं होगा और ये बहुत टाइट बने रहेंगे, एकदम सॉफ्ट और कुरकुरे नहीं होंगे। इन्हें भी मैंने ढक दिया है और लगभग एक मिनट बाद ये बीच में आप चेक कर सकते हैं। देखिए ये वाले पापड़ भी बिल्कुल उसी तरह से फूले हैं ऊपर की तरफ, तो हम इन्हें भी निकाल लेंगे। देख रहे हैं ना इसमें कैसे बबल आ गए हैं, बुलबुले नीचे से उठे हुए दिख रहे हैं। तो जब इस तरह का हो जाए तभी, या फिर घड़ी रख लीजिएगा पास पास में, तो जैसे ही चालीस सेकंड के लगभग हो जाए या एक मिनट हो जाए आप इनको निकाल लीजिएगा। इन्हें सबको निकाल लूँगी मैं और इसी तरह से मैं सारे पापड़ फटाफट बना लूँगी। तो इतने से अस्सी ग्राम मैदा में आप कम से कम तीस बत्तीस पापड़ आसानी से बना सकते हैं, जब आप ज़्यादा मोटे ज़्यादा पतले नहीं बनाएंगे। अगर आप काफ़ी पतले पापड़ बनाएंगे तो आप चालीस पापड़ तक इसमें से बना सकते हैं अस्सी ग्राम मैदा में।
अब हम क्या करेंगे, प्लास्टिक शीट में डालने के बाद इन्हें कड़ी धूप में सुखाएँगे या फिर आप पंखे में भी सुखा सकते हैं। ये पापड़ पंखे में भी बहुत जल्दी सूख जाते हैं, दो से तीन दिन में सूख जाएँगे। कड़ी धूप में तो ये आप मानिए दो से तीन घंटे में ही सूख जाएँगे। पापड़ देखिए मेरे सूख गए हैं, बहुत जल्दी ये सूख गए और एकदम परफेक्ट आपको दिख दिख भी रहे होंगे, ट्रांसपेरेंट है और चिली फ्लेक्स इनके ऊपर कितना अच्छा लग रहा है। मैं आपको तल कर भी दिखा देती हूँ। गर्मा गर्म तेल में हम डालेंगे इन्हें और इस तरह से पका लीजिए। देखिए कितना बढ़िया पापड़ बनकर तैयार हुआ है। ध्यान दीजिएगा तेल बहुत ज़्यादा गर्म ना हो क्योंकि मैदा का पापड़ बहुत जल्दी जलने लगता है। बहुत हल्का है पापड़ इसलिए और भी। और आपके पापड़ एकदम परफेक्ट और बहुत क्रिस्पी भी हैं और सॉफ्ट भी हैं। सारे पापड़ इसी तरह से तल लीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए और ज़रूर बनाकर देखिए।